करम मंगता हूँ अता मंगता हूँ इलाही मैं तुझे से दुआ मंगता हूँ करम मंगता हूँ अता मंगता हूँ इलाही मैं तुझे से दुआ मंगता हूँ अता करें तुशाने रही में का सदका अता करें तुशाने करीमी का सदका ना मंगोंगत तुझे से तो मंगोंगत के से तिरा हूँ तुझे से दुआ मंगता हूँ करम मंगता हूँ अता मंगता हूँ इलाही मैं तुझे से दुआ मंगता हूँ जो मुफलिस है उनको तुदा दल अता कर जो भी मारें को सेहत अता कर मरीजों की खागते शिफा मंगता हूँ इलाही मैं तुझे से दुआ मंगता हूँ करम मंगता हूँ अता मंगता हूँ इलाही मैं तुझे से दुआ मंगता हूँ और आज के दौर में ये खास दौय शेयर है कि आलाह इस रमजान के बावरकत महिने में ये दुआ तो कबूल ही कर ले वतन के बढ़कते शरारे बुजा दे इसे पिर अखुआ का गुल्शन बना दे मैं सदकाए खेर लवरा मंगता हूँ इलाही मैं तुझे से दौा मंगता हूँ करम मंगता हूँ अता मंगता हूँ आमीन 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 और ये कलाम तो वैसे तो हर एक कलाम लेकिन ये कलाम जब भी हम सुनेंगे सो साथ ही ये भी कि आला तौला इस कलाम के सथ के हम जज़ साबरी भाई उनकी शहाद़ जहें उनके भी दरजाद बलंद करें अब्सूरत दौा जो उनकी आवाज में अमर हो गई है हम जब भी अपने रब के हजूर कोई भी ऐसी मेफिल में बैठके कोई दौा मांगने का सोचेंगे तो ये कलाम हर एक किलबों पर आएगा मैं तो पूरी दुनिया को यही पेगाम दूँगा क्योंकि अमजद भाई जिक्रे मुहमद वाले मुहमद करते थे जो भी शख्स जिक्रे मुहमद वाले मुहमद करे उसके लिए दौाए खेर करें और जो इस दुनिया से चला जाए उसके लिए चाहे वो नात पढ़ें हम पढ़ें, नहों पढ़ें, पुरान पढ़ें उसको जरूर याद रखें क्योंकि उनको रसूले खुदा भी नहीं भूलते उनको बंजदने पाग भी नहीं भूलते तो आप और हम कैसे भूल सकते हैं सुद्वाइ मगफरत का सलसला जो है वा जारी रिखें हमेशा है, जैसे उनकी आवाज भी साथ साथ आ रहे हैं हमेशा है, अपनी जो कलामात सुनेते हैं क्योंकि अभी जैसे, क्योंकि मेरी आवाज बहुत ज़्यादा खराब है तो जब अमजद भाई एकसर होते थे तो मैं सिर्व आँकों से उनको देखता था वहीं से पढ़ना शुरू कर देते, तो महसूस नहीं उने देते थे वो किसी चीज़ को ये बाराल हमारा एमान है कि वो यकीनन जिन्दा है हमारे से पढ़ रहे होंगे, ये अलग बात है कि हम उनके आवाज नहीं सुन पा रहे है वो हमारी आवाज जरू सुन देखता है बहुत ही स्पाइसी चिप्स का पैकेट मिलता है, वो हम बनाएंगे और उसको किस तरह बनाया है ये बहुत कम और पैकेट में चिप्स आते हैं वो बने बनाया है यहाँ पर हम अच्छा ये जो जो टिमाटर की चटनी बेसिकली ये बिलकुल नैचो स्वारा सालसा है इसमें जो हमने डी है क्योंके आम चटनी तो बनती है वो कडी बत्ते की और हरी मिर्च की बनती है लेकिन ये जो चटनी बनेगी ये सालसा है बेसिकली इसको हम नैचो के साथ ऐसके साथ लिए कहими हैं मासाले चीप की तरिद्ट मारिकी है में अचीजने, बीड़न बालू शाम हाल माथ ही बारिक करके इंधर में अचीजने, भेल बीम खीरे और में व्रये डाद के अच्छा चीजने, евाली की हो जाएं पहला उच्छा में अचा गलर दिना यह वो वाले चिप्स बन चुके हैं शर्फ सम्या ऐसे घर में हो जाए तो जल जाए हम फैंक देते हैं हम कहते हैं तो जल जाए है लेकिन यह जो है वोसको क्योंकि आप इसको खाके देखे तो आपको प्रॉपर एक डिफरेंट टेस्ट आएगा यह एक हैसका है क्योंकि नभे मशिन्स में बन रहे होते हैं हम तक अपने घर करhाई होते हैं उसमें बनाते हैं अचICS आये जो टिमाट्रे के चट्ट्टि जो हम सालसा कहरें जो तक हम झाले सालसा है यह बिसिक लिफस थार रह रहा है इसमें में तलो का तेर इसनमाल किया है और इसमें बहुत बारी कटीवी एक प्याज एड किये जो बड़े साइस की प्याज होती है हम इसको अच्छा गोल्डन ब्राउन करेंगे उसके साथ चॉप गार्लिक कोई जिंजर गार्लिक का पेस्ट नहींगे लहसन को चॉप करके इ पॉप झाय है वाजगे खेप भी के रचा है लाल पोल मिर्च जीरह है और हम ने तिमाटर के पहले बलांच कर लिए और इसको अपने चिल का उतार के उसको कॉप झा तो पर चॉप प्रर चॉप जूप ज्वरान पम कर लिए हम पिए फ कर पमने देवर्ध कीर आपने करे UT तो इसनी हम निसमें थुरसा हरादनी और हरी मिर्चों का जह है वो हमने भागार लगाया है जब आप घर पे इसको सालसा के तौर पे लेंगे तो एलेपीनो इसमें आट करेंगे, एलेपीनो का पानी आट करेंगे और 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 अरिगानो आट करेंगे और यूँकर सालसे थोड़ा लिकुइड में होते है थोड़ा अच्छा ग्रेवी टाइप तो आप इसमें टिमार्टर की कौंटिटी को डबल करते हैं तो इसमें आट को तुड़ा सागर कुछ को हम ग्राइन करके दालें तो भी जड़ा ग्रेवी और अच्छा बहुत अच्छी बात है कि अगर आप इस तरह कर लें तो ये घर के अंदर जो इतना एक्सपेंसिव जो बजार में पीना हो इस किसम की चीजें जो वो एक तो कम तेल में और आपको सीज़ा बर्दस अच्छी डॉक्टर बिल्की जी असना नहीं है जो कहते हैं कि रखे आपके बच्चे को पुर्सुकून और देभरपूर नीन तो बारियाइत कीमत पे दस्तियाब है आज कर चीकू है? जी चीकू अच्छा मैं ब्लड प्रेशर के लिए बात देरी हूँ जिनका ज्यादा होता है या जिनका कम होता है? जिनका ज्यादा होता है ब्लड प्रेशर आपकी अद्वियाद से जो है वो कंट्रोल नहीं हो रहा तो मैं कुछ चीज़े बता देती हूँ जिससे आपका ब्लड प्रेशर इंशालला अपनी अद्वियात नहीं छोड़ियेगा, साथ में छोटी चंदन मार्केट में आराम से विलिबले, रावल फिया के नाम से इसी की होमपेतिक में मेडिसन होती है तो इसको छोटी चंदन कहना है, चोटी चंदन और ये साबुद धनिया, ये आपनी लेना है दोनों को हम वज़न, अगर मिसाल के तौर पर आपने ये 25-25 ग्राम लिया है, तो आप इसमें 10 ग्राम डालेंगे काली मिर्चे, दस ग्राम काली मिर्चे डालेंगे और 10 ग्राम ही आप इसमें छोटी इलाइची डालेंगे और हजब जरूरत आप इसमें गुड़ शामिल कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, इसका सफूफ बना के रखें, सफूफ बनाने के बाद आपने क्या करना है, एक चमच सुबा शाम इसमें से खाना है, इससे आपका ब्लड प्रेश सुबा शाम करना है, सुबा शाम खाना है तो आप इसको खासकते हैं इससे इंशालब आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल हो जाएगा ब्लड प्रेशर वालों को चाहिए कि हमेशा फाइबर वाले फूट्स जादा क्या करीकश और इसके लिए जो फ्रूट्स में सबसे चीज है वो चीकू है, अच्छा, ब्लग प्रेशर के लिए बहतरीन है, सही, तो आप इसको क्या करने लगी है, मैं चीकू का शेक बनाने लगी हूँ, इसके दो फाइदे, एक तो आपका ब्लग प्रेशर कंट्रोल होता है, इसमें मे इसके लिए दो चीकू, एक खजूर इससे नहीं बढ़ना और एक छोटी इलाइची, लेकिन चीकू जो है, यह हर जगा पर बासानी दस्तियाब नी कराची में तो वाफ़र होता ना, जी कराची में तो लोग अराम से ले सकते हैं, लेकिन पंजाब और इन आलाकों में कहीं यह अवेलिबल होता है, इसमें मैं अधरक, पाइदी क्या हैं चीकू के, चीकू, चीकू के बेशुमार फाइदे, आपके जिसम में खिचावट हो रहा है, जाए वो किसी वज़ा से हो रहा है, यह नैच्रल पेंट किलर भी है, और एकदम अगर आपका दिल डूबा डूब जा रहा होता है, और बहुत घंगीन भी होते हैं, तो चीकू के एक ऐसी चीज़े इंस्ट एनरजी भी देती है, और आप एकदम से चार्ज हो जाते हैं, तो आप अधरक का इसमाल लाजमी करते हैं, आप अधरक डालिएगा, और इसके साद आपने दूट आउते हैं, अच् अच्छी चीज जो किछन में होती है, वो होता है नमक, फौर नमक को घोल कर उसमें पाउंड डिप कर लें, एक तो यह एक बाल जड़ भी बहुत अच्छा होता है, जिनको ब्लड प्रेशर बहुत लो होता है, तो उनके लिए के लाल लाल चीज़े जादा खाएं, लाल लं ब्लेंगे और इसे ब्लेंड कर लेंगे, इसको ब्लेंड करके यह जो शेक बन जाएगा, इसको आप सहरी पे ले सकते हैं, अफ्तार पे ले सकते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जब तक यह तयार हो रहा है, हम एक ब्रेक ले लेंगे, और ब्रेक के बाद आएंगे, अच्छ से बहतरीन चीज़ आपके किचिन से आलु है आलु बिलकुल आपने कहकर नाया अलु कच्छे आलु का जूस निकाल के आपने पिलेन और यूर्य के सिट मे आपके छोटे जोड़ ज्यादा दूर्द करते हैं आपने कहरे करना हैं आलु को काटके उसी को रगर ले उसी आलु और एक और चीज जो होती है अपना गार्लिक अद्रक तिक अगर आपको बहुत जादा पाउ में दर्द होता है लसन लसन सॉरी लसन आपने किया करना है लसन को पीसने के बात आपने अपने अडियों पे लसन लगा करना बैंडेज बान दे है अच्छा जो यूरिक एसि आप लखिठे अपनी किच्छर में लसन को रखे लखे लखे रखे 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 रखी वह पीला होजएगा देशी लसन में से ओफनी साजी नी maior एखनी पर के लिए उसका आप उनिक लेडियों लगा खेब्लिया करे यूरॹ एक रूक्ष गो पॉली प्रोइन का सूर सारा कुछ जावे चोड़ दे, सही, आचा और कॉलिस्ट्रॉल के लिए, कलिस्ट्रॉल के लिए देखें, मैं जो अपने पेशिंट्स को बताती हूँ, मैं यह कहती हूँ कि आप प्योर सिर्का लें, असली सिर्का हमेशा बद्बूदार होता है, आपको उससे गवरानी की सब को पहले आपने की जार में भरा उसके उपर आपी असिर्का डाल दे, बंद करके वो आपने अपने टेबल पर रग दे, सही है, वो दिनों में बन जाता है, दो तीन दिन में आपका चार तैयार होगे, उसमें से एक चमच आपने लेना है, जो सालन आप इस्तमाल करें, आप उसमें डाल के उसे इस्तमाल करें, उसको इस्तमाल करें, जिसमें को राइगी, मैथरे भी आएगे, जिसमें लेसन भी आएगा, द्रश भी आएगा, प्यास भी आएगा, और इसमें वो चीज भी नहीं होगी, कि आपको एस्सिर्की का इस्तमाल करें, तो आपका खाने को भी हजम करेगा आपका बैट के लिए स्ट्रोल जो आपको नुखसान पहुचाता है वो भी आप इक स्क्रीट आउट होगा बिल्कुछ सही सु ब्रेक के लिए यहां पर रुक रहे हैं ब्रेक के बाद फिर आप से बिला कराएं खुशामदीद रमजान इश्क है सहरी नासमिशन में आज हम बात कर रहे हैं तौबा अस्तखपार के उपर और जिस सवाल मैंने किया था रॉक्सा आप से और मौलाना इसमी सहाब से दोनों के सामने रखें दोनों इस पर जवाब ने कि बंदे के अगर हकूक हैं माजबल अदा और ऐसे हकूक हैं जो दूसरा शक्स माफ करने पर तयार नहीं है भले वो कोई भी है तो उस शक्स की क्या तौबा अल्ला की हुजूर में कबूल हो जाएगी जबके वो सिर्फ अल्ला से माफी मांगता रहे और दूसरा शक्स जब जो भी इसका मामला है वो माफ करने पर तयार नहीं है दिए नहीं मैं आप सर शक्रूँ के हम जर्म की नोईध को देखेंगे क्या उसने ऐसा जर्म कर दिया जो नाकाबल एतलाफी है मिजाल के दूर पर किसी को मार दिया किसी बंदे को तो उसकी एक सुरत गसास है ठीके ना और फिर दूसी सिहत है उसकी दियत ले ली जाए ऐसी सुरत में ल לה भी माफ करेगा बंजा भी माफ हो गया बूसी सुरत ये है कि किसीने किसी के हक को गस्त कर लिया अकबजा कर लिया तो पहली बात तो ये है कि उसका قبضہ واپس کرے उसके حقوق واپس کرے और फिर उसको ऐसे प्लेंटी या ऐसे नदामतन या इहसानन उसको बढ़ा कर वापस दे और फिर उसके बाद तोबा अलग करे और फिर उसके बाद तीसरा एक ऐसा जुर्म होता है कि इनसान किसी की इज़त को और हुर्मत को पामाल कर दे तो उसके लिए मैं समझता हूँ कि उसने जिस मौाशरे में जिन लोगों में मिसाल के तौरबा किसी ने किसी को खांदान में रुस्वा किया तो सबसे जाकर बारी बारी कहे कि नहीं जनाब वो मेरी गलती थी वो मेरा गुनाह था इस शक्स में ये आयब नहीं पाया जाता और फिर उसके बाद उसमें उस शक्स को जिसको बराहरास उसने हिट किया था उसके बाद जाके उसे मौफी मांगे तो यकीना अगर वो मौफ कर दे तो अल्लाह भी मौफ कर देगा और पुरान ने बाद जो करता हमें माफी मांगने का मौफा नहीं मिलता बहुत सरे ऐसे लोग जिन से वो अचानक इंसान अचानक चला जाता है तो उस सुरत में क्या होगा तेखे मैं आप से एर्ज़ करूं कि ये तो इसलाम की बन्यादी तालिमाद से है लहाज़ एक मुसल्मान अगर कोई कितना भी गुनहगार हो कितना ही उसे उसे सताया क्यों नहो जब वो इंतिकाल कर जाता है तो हमारे हाँ ये तरीका है दस्सूरे से मुआफ कर दे लेकिन अगर कोई शख्स उसे मुआफ नहीं करता और इसलाम की तालिमाद असल में हमने भुला दी है इसलाम की तालिमाद तो ये सरकार ने फर्वाया कि अगर तुम किसी अपने भाई पर एब लगाओ तो फिर पहले अपने गिरिमान में जहांकर देख लो क्या तुम में वो एब तो मुझूद नहीं है लहाज लहाज़OS हम इंगली हुँ करते हैं अगर युँ करना शुरु करते हैं तो यकीन जानीए के हमारा मुढशरा सुदर जाये अगर हम इस उंगलियों कर इस उंगल्सक्णाविया थक्ता लेकिन अगर किसी ने अपने भाई कि गुनाहों पर उसे शरमिंदा किया यहदिए के अफ़ाथ है हाला कि वो तूबह की तरफ जा रहा था लेकिन उसके गुनाहों पर उसे शरमिंदा किया तो अल्ला तबार Hamm 250 तक उसे मौत नएगा जब तक जो खुद को उस गुनाह में वो खुद उस बंदे को इस गुनान में बतला ना फर्मा दे लिहाज ये वो सारी चीज़े हैं जिनके लिए तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे हाँ आफ़ो दर गुजर की भी तालीम है और हमारे हाँ आएब ना लगानी की भी तालीम है दोह तालीमात मुझध है कहा जी अल्ला ताला जो है माफ कर देगा अल्ला ताला माफ करने वाला मैं ये पूछ रही हूँ कि जब बंदों के बहुत से वह जो नौसर चुए खाके बिली हचको चली वाला जो महावरा है कि जब हम समझते हैं कि हम तौबा, अस्ताफ़, नमाजों के ज़िए से बख्षवा लेंगे हम बंदों के साथ जो मर्जी करते रहे तो ये मामला थोड़ा सा मैं ज्यादा वजाहत के साथ जानना चारी है कि अल्ला ताला अपने हकूब तो माफ कर देता है अज़ पर मैंने एक और मी मामला देखा इसी के साथ सवाल जोडने की जाज़त दीजेगा मैंने देखा बिल्कुल जब पता डॉक्टर ने जवाब दे दिया है अब वो क्या कह रहे है फलाँ को बलाओ मैंने उनसे माफी माफी मांगनी है सारी जिन्दगी नहीं मांगी अब जब वक्ते रुक्सत है अफलाँ को बलाओ मैंने उससे माफी मांगनी है उससे कहो मुझे माफ कर दे अब वो ऐसे होता है इसे आपके उपर और बलोग कह रहे है चलो अब तुम माफ कर दो अला तुहिबूना आई यग्फिर ल्लाहु लकुम गुना जिसमें हुकुकुल अबाद का मसला है दो तरह के हैं एक फर्दी हुकुल अबाद है प्राटर भाई की मैंने कोई खिवत कर दी तोहमत लगा दी परान भाई और नहीं सब इन फरादी अधर उनसे जाके माफी माँगना है और उनको राजी करना है लेकिन एक वक्त इजित्माई मैंने गुना किया कितने लोगों को रिश्वत खाई और कितने लोगों को मैंने ट्रैफिक पर रोक के सिगनल पर रोक के उनसे चैलान करने के बहाने अज मैंने लफ इस्तेवाल किया गया कि जनाब ये जो पुलीस वाले रोक के जेव से रिश्वत ले ले लेते हैं या रोक के रिश्वत मांगते हैं मैंने कि ये रिश्वत नहीं है ये ड़केती है अच्छा क्यों रिश्वत ये कि मेरा हक नहीं है उस हक को मैं हासिल करने के ल लगाये हुए है और आप रो करें क्यों इसे कि आप में गलती किये अच्छान करो खतम यह जो हाथ मिला के गुफ्तगू शुरू होती है जी तो यह अफिशली डगेती है सालेपुरी स्वालों को मैं शामल नहीं करता लेकिन वो जो रिश्वत मांगते हैं या निकालते हैं हम गलत इस्तिला इस्तेमाल करते हैं यह डगेती है तो इस तरह की डगेती हैं लोगों के हुकुक किसी तरह से इस्तिमाई अगर खाले पहले तो यह हुकुक अदा करने की कोशिश करें अगर वो वाक्यान शर्मिंदा है नादिम है और सब तक नहीं पहुँचा सकता है तो फि लोग खुश हो जाएंगे और वो लग अलाओ से कहेंगे ठीक है इसके वज़ में हमें ये मिल गया है हम इससे राजी हो जाते हैं लेकिन जो शक्त तौबा के दिया तैयार ही नहीं है जैसे आपने फरमाया है कि आखिर वक्त में बुलाते हैं राजी हो ये तो दुनिया की एक फॉरमेलिटी है अगर यू करने जाएं तो फिर तो किसी पर कोई अधा भी नहीं कुछ नहीं हां नमाद जनादा जो पढ़ते हैं वो एक तरह से हम अल्ला ताला की वेहदानियत की रसुल अकरम की रिसालत की और उसके बार जो दौा पढ़ते हैं कि पालने वाले इसको करता है लेकिन फिर भी किसी ने मिसाल के तोर पर वाकिया है कि किसी ने किसी लड़की के बारे में रिश्टे के बारे में एक खानदान में बात डाली और आके किसी उस महले के शक्स से पूचा कि क्या ख्याल है उसमें का कि बस ठीक है ये बात बाइस बनी कि वो लड़की ज तेलाना हो जाए इसलिए अल्ला ताला ने फर्माया है रसूल अकरम ने फर्माया है आएमा मासूमी ने फर्माया है पिर जब गुना हो जाए और एहसास करो नमास क्या है कि अपने गुनाहों का एहसास करके फौरान साफ कर लो रसूल अकरम फर्माता है अपने बंदों की महबत में मुलाइम गर्म पानी का चश्मा रखा हुआ दिन में पांच मरतबा बंदा जाए और उस हौज में उस चश्मे में अपने आपको डुबाए और पात करके बाहर निकाले और इमाम जाफर साथ अलिए अलिए सलम का गीवत करके तौमत लगाकर फसाद पहलाकर इज़त लूटी जा सकती है इसलिए हासिवू अन्फुसकुम पबलान तो हासिवू इससे पहले के हिसाबो अपने नफ्स का और्डिट कर लो मैं आई अगर आपकी इजादा हो तो मैं तौबा का दर्वाजा जो है वो उस वक्त तक खुला है जब तक निजा की हालत तारी ना हूँ इस पर नभी करीम ने बनी इसराइल के एक शक्स का वाकिया सुनाया कि उसने 99 गतल किये दे फिर वो एक राहिब के पास गया और उससे कहा मैंने 99 गतल किये तो मैं अब डर रहा हूँ तो मुझे माफी मिल जाएगी तो उस वक्त उस राहिब ने उससे कहा कि नहीं तुम्हारी कोई माफी ने तुमने तो इतना बड़ा जर्म किया उसने पर उसको भी गतल कर दिया उसके बाद वो तलाश करता रहा कि कोई मिल जाए मुघे पर एक अल्लावाले मिले उनुने कहा तौबा करो अल्ला से तौबा करके फिर फुला बस्ती की तरफ चले जाओ वहाल वालों की बस्ती है वहाँ चले जाओ और वहां उनके साथ शामिल हो जा और बड़ा मात फर्माने वाला है उन्हें तौबा की वो उस तरफ चला रास्ते में उसको मौत आ गई जिस वक्त उसके उपर हालत तारी हुई तो वो सीने के बल थोड़ा सा आगे बढ़ा अब जहंनम के फरिष्टे भी आ गए और जननत के फरिष्टे भी आ गए जहां इसने जाना था तो नोग derivatives की जमीन का फासला नापलो जिस तरफ जिसके यह करीब हो वो लोग इसको ले जाए जैए चुनाचे जब फासला ना पा गया तो जो वो दो गदम सीने के बल आगे बढ़ा था कोशिश की थी उसने कि मैं उधर बस्ती तक पहुंच जाओं वो दो गदम जादा निकले लहाजा लाहरा रभ रजज़त ने माप फरमाया और जन्मेपारे ले गाए तो तौबा का दर्वाजा जो है वो आखरी वक्त तक खुला है अल्लाह रभ रभ रजज़त जैसे के शैतान ने गाना मैं उस वक्त तक इनको नहीं छोड़ूँगा जब तक इनके जिसम में रू है अल्लाह अर्भ पुलिज्ट ने फर्माया कि मैं भी उस वक तक इनको नहीं चोड़ूँगा जिब तक इनके जिसम में रूह है यानि नजा की आहलत तारी होगी तो फिर तौबा का दर्वादा बंदोगा जैसे फिरॉण पे हुआ वर्ना तौबा का दर्वादा कुलाए है बहुत ज़्यादा खदा करने वाले बेतरी खदा कार कौन है? जो तौबा करने वाले लेकिन अद्रात Alli कर्मला वज्छों का ये भी तो कॉल है जो गुनाह तौबा की अमीद पे किया जाए वो सबसे खतरनाक है तौबा होती कव है तौबा होती जब है जब जो गुना किया उस पर नदामत हो ठीक है लेकिन आप देखे रहा हूँ मैं आज जूटी कसम खा रही है मैंने लोगों को देखा है कुरान हाथ में उठा लेते हैं कसम खा लेते हैं और उन्हें होता क्या है कुफारा दे देंगे अब इस कसम का क्या इतना असान है कि मैं कल कुफारा दे दूँ और मैं ये लोग तो मौाशरे में हैबिचुवल है और इनको बाकाइदा इन्होंने अपना धंदा बना लिये हम आवाम उन्नास की बात करें अवाम उन्नास की घर वे छोटे-छोटे मामलात पे मामला कुरान पे आके ठेरते हैं बेगुना शक्स दिसके पास कोई गभाही नहीं होते हुए गयता है चले आपे मैंने बहुत सरे ऐसे लोगों को देखा है जो जूट पे होते हैं और वो कुरान उन्नास की बात में किते हैं उनके दिलों पर अल्ला ने मौर लगा दी वो करते ही रहते हैं अद्व अल्ला वाला कुलूबीम ये मुनाफिकीं के लिए जो जूटे लोग है उन पर अल्ला ने अलग से लानत फरमाई है और इसके अलावा जब जूट बोलते हैं या तोहमत लगाते हैं बताया गया कि जो बरकतों वाला फरिश्टा है वो माईल्स उससे दूर चला जाता है लहादा जिस घर में जूट बोला जाता है उस घर से बरकत उट जाती है अखलाकिया खतम जाती है मुझे पता है कि मैं आपको धोका दे रही है मुझे पता है मैंने प्लैन किया वैं मेरी सोची समझी एक स्कीम है कि मैंने आपको धोका देना है आपसे माल लेना है आपके साथ ये करना है वो करना है जो भी करना है मैंने वह सब कुछ किया और जान बूच के किया और अमदन किया कसदन किया प्लैन करके किया अब उसके बाद मुझे बताइए कि क्या तौबा जो है मैं करना चाहूं तो तौबा मेरी कबूल हो जाएगी जबके मैंने इस तरहां धोका प्लैन करें एक तो ये कि अगर कोई शख्स भूल कर गुना कर लेता है तो उस पर मुआफी मांग ले अल्ला मुआफ कर देता है दूसरा ये है कि अगर कोई शफ गुना करता है एक सो खता है जो भूल कर होती है एक गुना है जो जान बूच कर होता है उस गुना का कफारा है और एक जुर्म है और उस जुर्म की सजा है चुनाचे वो ताजीरी सजा भी है वो सजा अल्ला के हां भी है अब आपने जो बात क तो उसको गानून किस तरह पकड़ेगा, उसको मुकनिना किस तरह पकड़ेगी, उसको अदलिया किस तरह पकड़ेगी, ये है। दूसरे दवाद होगा, पुरे मुआशने में अपना मकाम गिरा लेता है, अगर किसी बिजनिस में है, तो उस बिजनिस में उसका रेपूटेशन खराब हो जाता है, और अगर किसी और इदारे में, सियासत में भी देख लें, तो कोई शफस उस पर एधिबार करता हो नज़र एक मिनट की जास देगा, बहुत देर से भाई कुछ कहना चाहरे है, तरहान में, मैं कुछ कहना नहीं चाहरा था, बस मेरे जहन में एक उस वक्त की कॉल आ गया था, जबकि ब्लग उफ्तकु कर रहे था, कि मौला अलियाससलाम परमता, आप सब की तायत चाहूँगा, इजा सकता हूँ, लेकि फिर मैंने माफ किया, तो ये है असल हग इसको है, बेबस का, जब मैं एक चीज़ अर्स कर रहा था, कि अभी जैसे हजरत ने फरमाया आपने सवाल किया था, कि तोबा मतब गुना कर रहा है जान बूच कर, तो आप पांचमे कलमे का अगर तर्जुमा किया हूँ, ये छुपकर किया हूँ, दोनों सूर्थों में तौबा, ने, मैरा तकरार इस सवाल की सिर्फ इसलिए है, इस नुक्ते की वजाहत के लिए, कि अगर मैं ये समझूँ, कि मैं सारे बंदों के खाके जियात्ती करके, अपने रब के हुजूर में माफी मांग लू अग्षी का लिए, कि मैं सारे बंदों में ये सिर्फ के खार इस सवाल के लिए जार वाल के लिए, कि अगर इस बमके लिए चला सकते लिए.